हेलो दोस्तों तो चलिए आज हम बनाते हैं दाल वाली पूड़ी, खीर और आलू मटर की सब्ज़ी, जो कि यूपी बिहार की फ़ेमस है। खासकर इस मौसम में, बारिश के मौसम में सबके घर रातों में डिनर में ज़रूर बनता है। तो चलिए हम बताते हैं कैसे बने। मैंने कढ़ाई ले लिया है, उसमें लगभग एक कटोरी, बड़ी कटोरी से दाल को मैं रात में भिगो दी थी। उसे धो के अच्छे से फूले फूलने के बाद कढ़ाई में डाल दी। इसमें पानी डालेंगे कि इतने पानी में पक जाएगा, बस उसी अंदाज से हम पानी डालेंगे। इसमें हल्दी और नमक जाएगा टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसे छोड़ देंगे पकने के लिए। जब तक पूरी दाल पक ना जाएगी और पानी ड्राई हो जाएगी, एकदम पानी सूख जाएगी तब तक। तो जब तक दाल पक रही तब तक हम दूध भी चढ़ा दिए बगल में कि अच्छे से दूध उबलेगा तो हम खीर बनाएँगे। मैंने दूध एक लीटर से सवा लीटर के बीच में लिया है। मैंने यहाँ तेल लिया और तेल मैंने लिया सरसों, क्योंकि वहाँ ज़्यादातर तेल सरसों ही इस्तेमाल होता है सब्जियों के लिए। और पटर को लंबा लंबा काटना है, इसे छीलना नहीं है, बस लंबा लंबा आपको काटना है। ढाई सौ ग्राम मैंने पटर ले लिया तो उसे धो के अच्छे से लंबे लंबे काट लिया और इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। बिल्कुल देसी स्टाइल जैसे गांव में आज भी बनता है वैसे मैं पूरी सिखा रही हूँ, कुछ बिना गरम मसाला का, बिना कोई मसाले का स्पेशल मसाला ना किचन के, कुछ भी नहीं। देखिए आधी कटोरी से भी कम, वन फोर कप मैंने लिया है यहाँ पर चावल और एक घंटे पहले भिगो के छोड़ दी थी। मेरा दूध उबल गया था तो उसमें डाल के छोड़ दूँगा और लो फ्लेम पे इसे ऐसे ही छोड़ देना है। हमें खीर बनाना, हम लोग खीर बनाते, बहुत लोग घाट के और मावा डाल के तस्मई बनाते, तस्मई नहीं बनाते हम लोग, खीर बनाते हैं। पर एक बार ये वाली रेसिपी डिनर में ज़रूर बनाना, फिर आप देखना। तो गोल्डन कलर हो गया, लगभग पटर मेरा हो गया था तो मैं उसे निकाल दी। आलू को मैंने उबाल के छील के लिया, इसे भी लंबे लंबे चार चार टुकड़ों में कट कर लूँगी और इसे भी अच्छे से फ्राई करके मैं निकाल लूँगी। ये सब्जी अगर केवल सब्जी भी बनाना, पर ये इसकी मेनू यही होती है, खीर, आलू मटर की सब्जी, या तो आलू सोयाबीन या तो आलू दम और दाल वाली पूड़ी, ऐसे ही ये बनती है। उसके बाद में थोड़ी सी अगर रखना है तो अगर कोई मेहमान भी आ जाए तो थोड़ी सी सलाद नहीं लेते हैं, बहुत कम लोग लेते हैं इस थाली पर, लेकिन हाँ अचार ज़रूर ले लेते हैं, वो भी मिर्ची के अचार। तो इस मौसम में एक बार ये रेसिपी ज़रूर बनाना, मैं बोलती हूँ ये दाल की पूड़ी अगर ऐसे भी खाएंगे ना तो बहुत टेस्टी लगती है। तो जैसे मैंने आलू और मटर को फ्राई कर ली, उसके बाद मैंने और तेल डाला, उसमें डाला जीरा और मैं हम लोग मिर्ची तोड़ के डालते हैं बीचों बीच, ऐसे स्लाइस करके प्याज डालते हैं। यहाँ चॉप करके चॉपर में नहीं, ज़्यादा ग्रेवी नहीं चाहिए हम लोग को। आज भी वहाँ कोई भी सब्जी में ऐसे स्लाइस करके जाते हैं। देखिए बीच बीच में आपको दिखा रही हूँ दाल ऐसे कुक हो रही है, लगभग कुक हो जाएगी। तो बीच में देखिए जैसे ऐसे हो गया था ना एक दो मिनट प्याज का। इसके बाद दो चम्मच में अदरक लहसुन को यहाँ डाल दूँगी पेस्ट। वहाँ सिलवट पर ना अदरक लहसुन सारे सूखे ड्राई मसाले को एक ही में पीस लेते हैं। और टमाटर भी लंबा लंबा मोटा मोटा काटते हैं, बहुत बारीक चॉपर में हम लोग नहीं काटते वहाँ पे। आज भी हम गांव में जाते हैं तो ऐसे ही वहाँ बनाते हैं खाना। तो आज जब मैं पूरी थाली बनाई थी, देखिए मेरी दाल ऐसे ड्राई हो गई है, मैं आपको दिखा रही हूँ पूरी मतलब यहाँ की पानी सूख जाएगी, फिर इसके बाद पक गई। आप एक बार हाथ से दबा के देखिए, पक जाए तो इसे हटा दीजिए। तो पक गई है, लगभग ड्राई हो गई है, हल्की सी बची एक दो चम्मच पानी, मैं इसे गैस बंद कर दूंगी क्योंकि पानी तुरंत सूख जाएगा। इसे पीस के हम ले लेंगे पाउडर बना के। तो दाल हो गई मेरी, खीर बगल में हो रही है, ऐसे मैं बीच बीच में चला रही हूँ।
ऐसे ही हम प्याज और टमाटर को ऐसे कुक करेंगे ढक ढक के। पर वहाँ आज भी सिलवट्टे पे पीस के बनाए जाते हैं। मैं पीस के दिखाती पर मेरे पास फ़िलहाल शहर में सिलवट्टे नहीं है कि हम सिलवट्टे पे पीसें। यहाँ मैं धनिया पाउडर और सारी मसाले डाली, धनिया, हल्दी, रेड चिली पाउडर, जीरा पाउडर और थोड़ी सी काली मिर्च। बस वहाँ कुछ भी गरम मसाले में नहीं जाता, जीरा और काली मिर्च इतने मसाले में डाल देते हैं। अदरक थोड़ी सी लेते हैं, लहसुन लेते हैं और सारे मसाले लेकर सिलवट पे पीस के फिर बनाते हैं। तो फ़िलहाल मेरे पास ऐसे था तो मैं वैसे ही बना रही हूँ, मेरे पास ड्राई था और इसे ढक के अच्छे से कुक करेंगे हम लोग। पर प्याज और टमाटर स्लाइस ऐसे ही रहेगी, बारीक नहीं करते हम लोग, आज भी वहाँ नहीं करते, चाहे बड़े बड़े हलवाई क्यों ना बना ले, ऐसे ही बनती है वहाँ पे। और हो सके तो लोहे की बर्तन हो तो लोहे की कढ़ाई में पूरी इसकी टेस्ट बहुत अच्छी आती है, लोहे की कढ़ाई में अगर आप आलू मटर की सब्ज़ी बनाएँगे तो। और बीच बीच में मैंने चावल डाल दिया खीर में, उसे चला रही हूँ, तब तक दाल भी ड्राई हो, मतलब कि दाल मेरी ड्राई हो गई थी, प्लेट में फैला दी कि वो सूख जाए अच्छे से, ठंडा हो जाए। तो मेरी प्लेट में फैला दी थी, ठंडा हो गया देखिए दाल पूरी अच्छे से। इसके बाद मैं क्या करूँगी, इस मिक्सर जार में डाल लूँगी। वहाँ हम लोग सिलवट पर पीस लेते थे, आज भी सिलवट पे ही पीसा जाता है। अब बहुत लोग मिक्सर जार इस्तेमाल करने लगे, लेकिन सिलवट पे पीसी जाती है। इसके बाद मैंने डाला एक मिर्च और थोड़ी सी धनिया पत्ता, और अगर आपको डालना है तो बाद में ना सूखा ड्राई जीरा डाल देना, एकदम साबुत जीरा तो चलेगा। मैं उसे पीस के ले ली और बीच बीच में मैं सब्जी भी चला रही हूँ। तो जैसे मेरी सब्जी अच्छे से, मतलब यानी मसाले हमारे अच्छे से कुक हो गए थे, इसके बाद मैं आलू और मटर डाल दूँगी। फिर इसे बीच बीच में ड्राई करते हुए पकाएंगे, चलाते हुए। थोड़ी सी आपको पानी लगे तो डाल देना, अगर आपको थोड़ी ग्रेवी चाहिए तो पानी डाल सकते हैं। यहाँ टेस्ट के अकॉर्डिंग लास्ट में नमक जाता है, कोई गरम मसाला नहीं, कुछ कोई कसूरी मेथी कुछ भी नहीं, सिंपल सी सब्जी बनती है। और ये नहीं कि डेली यूज में नहीं, घर में नहीं, बड़े बड़े हलवाई भी ऐसे ही सिंपल से बनाते, कुछ भी नहीं करते। हाँ, वो लोग आलू मटर को डीप फ्राई कर लेते हैं, बस यही अंतर। देखिए मैंने पीस कैसे ले लिया, तो मेरा दाल रेडी हो गया है, उसे मैं बगल में रख दी, आटा मैं गूंद ली हूँ और सब्जी फिर बीच में मैं चला रही हूँ। लगभग ये सब्जी हो चुकी है तो मैं गैस बंद कर दूँगी यहाँ पे। तो मैं आटा गूंद ली हूँ, नॉर्मल रोटी की आटा रहेगी, ना ज़्यादा ढीला ना ज़्यादा टाइट रहेगी, ऐसी आटी होनी चाहिए। तो एक दो मिनट बाद मैंने फिर देखा कि लगभग मेरी सब्जी हो गई है। यहाँ मैं कटा हुआ धनिया पत्ता डाल दिया, आपको डालना धनिया पत्ता डाल दो, नहीं डालोगे फिर भी चलेगा। तो ये मेरी सब्जी बन के रेडी हो जाएगी। इसके बाद हम खीर को ज़रा देख लेंगे। तो ये सब्जी एक बार आप ट्राई ट्राई करना कैसी लगती है सब्जी, ज़रूर बनाना। तो देखिए मेरी सब्जी बगल में रख दी, हो गई, गैस बंद है। और ये मेरे चलाते चलाते पकते पकते लगभग 80-90% मेरी खीर हो गई है। और जो कलछुल होता है ना, हम लोग कलछुल से बनाते हैं, पीछे पलट के उसे मसलते हैं धीरे धीरे। पर चावल को भिगो के एक दो घंटा पहले रख लीजिएगा।
डेढ़ लीटर में दो मुट्ठी, एक लीटर हो तो डेढ़ मुट्ठी आराम से चावल जाता है। आगे बहुत लोग खीर थोड़ी ज़्यादा गाढ़ी बनाते हैं। उसी कलछुल से एक कलछुल मैंने शक्कर लिया, बाकी आपके ऊपर है डिपेंड कि आप कितना मीठा खाते हैं, उस अंदाज से आप डाल के फिर टेस्ट करके डाल सकते हैं। इसके बाद हम लोग इलायची को तोड़ के लेते हैं, कभी भी वहाँ पाउडर बना के नहीं लिया जाता, ऐसे ही तोड़ के डाल देते हैं। ज़्यादा नहीं, तीन चार इलायची। एकदम ऑथेंटिक तरीके से मैं सिखा रही हूँ, जैसे वहाँ आज भी ये बनती है रेसिपी। ये थाली आज भी बनती, कभी मेहमान आ जाए ना तब भी बनती है। जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट हो उसे चॉपर में चॉप कर लीजिए, थोड़ी सी घी में रोस्ट कर लीजिए। सच बताऊँ तो वहाँ घी में भी नहीं रोस्ट किया जाता है, बस खीर में ऊपर से काट के डाल देते हैं। ये होती है प्रॉपर, ऐसे काट के आपको डाल दिया जाता है, वो भी नहीं पड़ती है। तो ये खीर हमारी बन के रेडी हो जाएगी और ये लगभग बन के रेडी हो गई है। तब तक हम आते हैं पूड़ी के तरफ। ज़्यादा हम लोग गाढ़ी नहीं और ज़्यादा मावा वावा कुछ भी नहीं डालते, बस दूध में बनाते हैं, खीर बनाते हैं। वो ज़्यादा मावा डालो, मिल्क पाउडर डालो, ये डालो वो डालो, वो तो तस्मई हो गई, रबड़ी हो गई, वो नहीं। खीर ऐसे ही बनती है, आज भी वहाँ खीर ऐसे बनती है। तो आटा मेरा गूंदा हुआ था पहले से, मैं दो लोहे के आपको बन के दाल भरे वाली पूड़ी बना के दिखाती हूँ। आप पूरन पूरी भी खाए होंगे पर वो मीठी लगती, पर इसको खा के देखना नमकीन लगती, बहुत टेस्टी लगती है। अगर आपको साबुत थोड़ा जीरा डालना, बहुत लोग जीरा डालते तो यहाँ डाल देना पीसी हुई दाल में, जिसकी दाल की पाउडर बनाए ना, पर याद रहे दाल में पानी ना हो, उसमें पानी भी नहीं जाएगी। आपको सूखा ड्राई पीसना है, नहीं तो डालेंगे ना भरेंगे तो फट जाएगी। तो एक, एक मैंने आपको दिखाया ऐसे भर के आटे में, जैसे कि वहाँ आज भी भरा जाता है। और एक मैं दिखाती हूँ, बहुत लोगों को हाथ पर जैसे मैंने दिखाया वैसे भरने नहीं आता मसाला, चाहे आलू हो चाहे सत्तू हो चाहे दाल वाली कुछ भी। तो दूसरे तरीका मैं सिखा रही हूँ, जैसे सारे लोग कॉमन बना सकते हैं आसानी से। कोई भी पहली बार भी पूड़ी बनाए ना दाल वाली तो भी बना सकता है। तो पहले उसे एक रोटी बेल लीजिए, ज़्यादा पतली नहीं पर एक रोटी बेल लीजिए, उसके बाद उस पर रख दीजिए। अगर ये मोटा हो ना तो उसे तोड़ लीजिए, पाउडर जैसे कर लीजिए। फिर एक चुन्नट जैसे बिठाते जाइए, जैसे मैंने बहुत बार दिखाया कैसे चुन्नट जैसे बिठाइए और जो एक्स्ट्रा हो ना निकाल लीजिए, बस हो गया। इस तरीके से भी बना सकते हैं, पर हम लोग आज भी वैसे ही बनाते हैं, बहुत आसानी तरीके से फटाफट फटाफट बनती है। तो ये दो पूड़ियाँ मेरी रेडी होगी, ज़्यादा पतली नहीं, याद रखें ज़्यादा पतली नहीं, ज़्यादा मोटी नहीं। नॉर्मल एक पराठे होते हैं ना उससे थोड़ी मोटी, यानी समझिए तो आलू के पराठे के जैसे वैसी बेलनी चाहिए। तो देखिए मैं दोनों बेल के रेडी कर ली और मेरा तेल यहाँ गर्म है, तेल गर्म है और यहाँ गैस की फ्लेम रहेगी। नॉर्मल पूड़ियों में हाई रहती है, पर हम लोग यहाँ रखते हैं मीडियम और लो के बीच में। मीडियम और लो के बीच में गैस की फ्लेम रहेगी और धीरे धीरे पलटते हुए इसे गोल्डन कलर आने तक पहली पूड़ी अच्छे से तेल, क्योंकि बहुत ज़्यादा तेल हम गर्म नहीं करते तो थोड़ी कम फूलते हैं, लेकिन उसके बाद से सारी पूड़ियाँ फूलने लगती हैं।
तो हम लोग वहाँ आज भी पहली पूड़ी हो चाहे पहली रोटी हो ना, गाय को निकाल के रख देते हैं। उसके ऊपर मतलब ऐसे नहीं रखते, कोई सब्जी खीर कुछ भी निकाल के अलग रखते। पर यहाँ तो सोसाइटी में गाय भी नहीं मिलती है कि हम ले जाके दे उसे। तो हम लोग आज भी वहाँ घर घर गाय के लिए ज़रूर रोटियाँ निकलती हैं। तो देखिए ऐसे तल के मैंने निकाल लिया, निकालने के बाद दूसरी में डाल दूँगी। तो ऐसी साइड से आपको डालना है और धीरे धीरे ऊपर तेल डालेंगे ना तो बहुत जल्दी ये फूल जाएगी और फूल के रेडी हो जाएगी। मैं बोलूँगी ना ये पूड़ी ए, मतलब कि आप तलिए, तलने के बाद गरम टिफ़िन हो ना, चाहे कोई डब्बा हो जिसमें आप रोटी रखती हूँ ढक्कन वाला, उसमें रखते जाइए। और लगभग खाने से आधा घंटा पहले, नहीं तो 20 मिनट 10 मिनट पहले तल के उस डब्बे में पूड़ी को रख दीजिए। तो ये मुलायम हो जाती, इतनी सॉफ्ट हो जाती है रुई जैसे ना, क्या बताने को। तो मैं खाने से पहले सारी पूड़ियाँ तल के फिर उसमें रख देती हूँ, वो गरम से हीट से ना एकदम मुलायम हो जाती। ये पूड़ी कड़क नहीं जमती, एकदम सॉफ्ट हो, मुलायम हो, हाथ में रखो तो एकदम कपड़े की जैसे लगे, रुई के जैसे, ऐसी होनी चाहिए। तो मेरी दोनों पूड़ी बन के तल के रेडी हो गई है। तो चलिए हमारी सारी रेसिपी कंप्लीट हो गई है। कमेंट करके बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए फ्रेंड, फिर कल मिलते हैं इसी टाइम पे नई रेसिपी नई वीडियो के साथ में।